नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि इंडियन एयरफोर्स ने अपना लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट तेजस को Pakistan Border के ऊपर टेंशन को देखते हुए वहां पर डिप्लॉय कर दिया है। ऐसे में तेजस की क्षमता क्या है, आज हम इसी के ऊपर बात करेंगे। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों, ये जो Tejas Fighter Jet है, ये स्क्वाड्रन 45 का, यानी जिसका नाम फ्लाइंग डैगर्स है, उसी का Tejas Fighter Jet है और ये सुलूर के अंदर बेस्ड है, जो साउथर्न एयर कमांड का हिस्सा है। अभी इसको इसलिए लगाया गया है कि अगर पाकिस्तान की तरफ से कोई एक्शन होता है, कोई एडवर्सरी होती है, तो उसका मुकाबला किया जा सके। और अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा भी इंडिपेंडेंस डे के दौरान तेजस का जिक्र किया था और इसका सीधा सा मतलब ये लगाया जा रहा था कि तेजस मार्क वन ए की 83 फाइटर जेट की डील जल्दी हो सकती है। लेकिन आपको अगर तेजस की हिस्ट्री के बारे में बताएं तो पहले तो दोस्तों ये single engine fourth generation multi role light fighter jet है, जिसे एडीए ने डिजाइन किया है। इसके साथ में एचएएल की aircraft research and design centre भी साथ में थी और ये इंडियन एयरफोर्स और इंडियन नेवी के लिए बनाया गया है। लेकिन दोस्तों इसकी डेवलपमेंट 1980 के अंदर शुरू हुई थी, जब ये सोचा गया था कि एजिंग मिग 21 फाइटर जेट को रिप्लेस किया जाएगा। लेकिन अभी आप देख लीजिए कितने साल हुए हैं इसे इंडक्ट किए हुए। अब दोस्तों सवाल ये है कि तेजस के ऊपर सवाल बहुत उठाए जाते हैं। ये स्पेशली दोस्तों जो पेड जर्नलिस्ट होते हैं, जिनको पैसा मिलता है फॉरेन से, वे ऐसा करते हैं, वे जानबूझ के एक पर्टिकुलर फाइटर जेट को प्रमोट करते हैं और इंडियन तेजस के बारे में बुरी बातें लिखते हैं और, और ये भी कहते हैं कि जे ट्वेंटी से ये कैसे मुकाबला करेगा। एक्चुअल में दोस्तों ऐसा कुछ भी नहीं होता है। और हालांकि दोस्तों सोचने वाली बात यह है कि वेस्ट के अंदर या ये जर्नलिस्ट कितना जानते हैं जे ट्वेंटी स्टेल्थ जेट के बारे में, ना तो उनके बारे में कोई स्टडी रिलीज हुई है, ना ही उसके किसी टेस्ट के बारे में बताया गया है, केवल एक हाईलाइट दी जाती है। तो ऐसे में ये भी कैसे कह सकते हैं कि जे ट्वेंटी इतना ज़्यादा इफेक्टिव है। और कुछ एक एक्सपर्ट ये भी कहते हैं कि जे ट्वेंटी एक्चुअल में एक फोर्थ जनरेशन का ही फाइटर जेट है और इसकी स्टेल्थी होने के अंदर भी डाउट है। तो ऐसे में राफेल को तो छोड़ ही दीजिए, क्योंकि इसकी स्पेसिफिकेशन तो पूरी तरह से पब्लिक डोमेन के अंदर अवेलेबल है और तेजस की हम जानते हैं कि क्या खासियत है। और दोस्तों वेस्ट कभी नहीं चाहता कि हमारा खुद का कोई भी प्रोडक्ट डेवलप हो। अगर मैं आपको बता दूं, इस सरकार ने अगर ये कोशिशें ना की होती तो तेजस आज डेड होता, लाखों करोड़ों रुपए जो इसके ऊपर लगाए गए हैं वो सारे पानी में जाते और कुछ भी नहीं बन पाता और फाइनली हम कोई बाहर से ही फाइटर जेट खरीद रहे होते। और तभी इस गवर्नमेंट ने केवल 36 फाइटर जेट खरीदे होंगे, क्योंकि उन्हें ये आइडिया होगा कि तेजस के ऊपर हमें काम करना है और इसको आगे बढ़ाना है और कैपेबिलिटी है हमारे पास। और स्वर्गीय श्री मनोहर पारिकर जी को धन्यवाद देना चाहिए जिन्होंने तेजस प्रोग्राम को जिंदा रखा और इसे आगे बढ़ाया। अदरवाइज पिछली सरकार के ए के एंटोनी जो डिफेंस मिनिस्टर थे, उन्होंने इसको खत्म ही कर दिया था। इवन राफेल को खरीदते समय भी उन्होंने कहा था कि हमारे पास पैसा नहीं है। और दूसरी तरफ दोस्तों राफेल फाइटर जेट हमें मिल चुका है, इसकी कैपेबिलिटी पे कोई शक नहीं है।
इसने हिमाचल के अंदर कुछ सोर्टीज भी ली और रात के समय में जब इसने फ्लाई किया तो चाइना को सीधा मैसेज मिला और चाइना को इस चीज़ का फियर भी हुआ होगा और एक क्लियर सिग्नल भी मिला होगा। और ये ध्यान में रखना चाहिए कि वार टाइम सिग्नेचर जो होता है राफेल फाइटर जेट का, वो पूरी तरह से अलग होता है प्रैक्टिस मोड से। तो ऐसे में ये जो सिग्नल भेज रहा है चाइना को, उससे हमें कोई डरने की ज़रूरत नहीं है कि ये कल को आइडिया लगा लेंगे कि ये राफेल फाइटर जेट है, बल्कि उनको डराना इसका मकसद है। और दोस्तों, अगर युद्ध होता है, एयर फाइट होती है तो चाइना कभी भी अपना जे ट्वेंटी फाइटर जेट नहीं भेजेगा, वह अपने पुराने जे टेन फाइटर जेट ही भेजेगा। और चाइना के लगभग जितने भी फाइटर जेट हैं, वो खराब हुई रशियन टेक्नोलॉजी से बने हैं या फिर उसकी कॉपी है। ओरिजिनल फाइटर जेट उसके पास बहुत ही कम है। जहाँ तक बात है दोस्तों तेजस की, इससे लगभग सभी मिसाइल्स को फायर किया जा चुका है और अभी चूँकि माइका मिसाइल को सुखोई थर्टी से फायर किया गया है तो ये भी पहले हमें इसकी इजाज़त नहीं मिलती थी, अब शायद फ्रांस ने दे दी है। तो ऐसे में दोस्तों माना जा सकता है कि तेजस से भी इसको फ्लाई करवाया जा सकता है, क्योंकि Tejas fighter jet at least हमारी खुद की टेक्नोलॉजी है। और अगर पाकिस्तान की बात करें उसका जे एफ़ सेवनटीन तो ये एक्चुअल में मिग ट्वेंटी वन का ही एक तरह से क्लोन है और इसके अंदर कोई बहुत ज़्यादा पावरफुल नहीं है। इसके अंदर जितने भी क्रिटिकल कंपोनेंट है वो रशियन जेट्स के ही लगे हुए हैं, तो ये कोई नई चीज़ नहीं है, जबकि Tejas Fighter Jet हमने खुद डेवलप किया है और अभी ये युद्ध के लिए तैयार है। और अभी जब तेजस मार्क वन ए का ऑर्डर मिलेगा तो उस समय दोस्तों सबसे बड़ी बात यह होगी, जब पहला Tejas mark one A deliver होगा तो वो सारे मिसाइल्स और प्रिसीजन गाइडेड म्यूनिशन के साथ में आएगा और पूरी तरह से युद्ध के लिए उसी तरह से तैयार होगा जैसे हमारा राफेल फाइटर जेट है। धन्यवाद, जय हिंद।